नमस्ते स्टूडेंट, मैं B S Upadhyay visual effect computer division के ऑनलाइन क्लासेस में एक बार फिर स्वागत करता हूँ। स्टूडेंट, फिर आज हम एक नई टॉपिक लेके आए हैं, जो topic A D C A, D C A, triple C and B C C courses के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चल रहा है। जो सब्जेक्ट आपको पढ़ाया जा रहा है वो फंडामेंटल है। फंडामेंटल से ज़्यादातर आप अभी तक आपने देखा होगा कि जितने भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन हुए हैं उसमें ज़्यादातर कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। उसमें ज़्यादातर जो टॉपिक के क्वेश्चन आए हैं वो फंडामेंटल का है। तो फंडामेंटल के हर टॉपिक आपके कंपटीशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज जो टॉपिक हम लोग पढ़ने जा रहे हैं और पिछली टॉपिक ने जो पढ़ा था जिसका नाम था प्रिंटर, प्रिंटर क्या होता है ये हम लोग जान गए। आज इसमें हम लोग पढ़ेंगे प्रिंटर कितने प्रकार के होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, प्रिंटर कितने प्रकार के होते हैं। चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं टाइप्स ऑफ कंप्यूटर प्रिंटर, यानी टाइप्स ऑफ कंप्यूटर प्रिंटर क्या होता है। तो स्टूडेंट आपके सामने जो चार्ट दिख रहा है इसमें दो तरह के प्रिंटर होते हैं, एक इम्पैक्ट प्रिंटर होता है, दूसरा नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होता है। तो आज हम जानेंगे स्टूडेंट सबसे पहले इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होता है और इसके अंदर कौन-कौन से इम्पैक्ट प्रिंटर का इस्तेमाल किया जाता है। तो आइए सबसे पहले जानें इम्पैक्ट प्रिंटर। स्टूडेंट आपके सामने ये डेफिनेशन है इम्पैक्ट प्रिंटर क्या है। तो impact printer are printer which work by creating a direct connect between ink ribbon and paper. These printer are noise at popular. Impact printer have mechanical moving part to conduct printing. Example dot matrix printer, daisy wheel printer and line printer. ये था डेफिनेशन इंग्लिश में। आइए हिंदी में इसका डेफिनेशन देखें। तो इम्पैक्ट प्रिंटर का काम टाइपराइटर के समान होता है। इम्पैक्ट प्रिंटर ऐसा प्रिंट है जहां प्रिंट हेड रिबन कार्टीज और पेपर के बीच एक भौतिक संपर्क स्थापित किया जाता, किया जाता है। स्याही रिबन के इस्तेमाल से कागज पर प्रभावी छपाई होती है, जिसे हम DOT-MATRIX प्रिंटर या इम्पैक्ट प्रिंटर का उदाहरण कह सकते हैं। आइए स्टूडेंट जाने इसका इमेज क्या है। तो इम्पैक्ट प्रिंटर आप जान गए ये कितने प्रकार के होते हैं। ये तीन प्रकार के होते हैं, serial printer, line printer, daisy wheel printer और DOT-MATRIX प्रिंटर। तो आज हम सबसे पहले जानेंगे कि SERIAL PRINTER क्या होता है। तो सबसे पहले स्टूडेंट आपके सामने है SERIAL PRINTER का डेफिनेशन। तो a printer that use a serial connected to the computer. तो a printer that print a row of character one character at one time, यानी सीरियल, uh, SERIAL PRINTER एक बार में केवल एक कैरेक्टर को ही प्रिंट करता था, जिसे हम SERIAL PRINTER कहते हैं। आइए आगे जाने। दूसरा DEFINITION of LINE PRINTER। Second क्या है LINE PRINTER। A line printer point one entire line of text before advising to another line. Most earlier line printer were impact printer. The line printer are mostly associate with unit record equipment and the earlier days of digital computing, but the technology is still in use. आइए स्टूडेंट LINE PRINTER का हिंदी में डेफिनेशन जानें। ये है डेफिनेशन ऑफ हिंदी में LINE PRINTER का। यह एक डेजी व्हील प्रिंटर के समान है, हालाँकि यह प्रिंटर एक समय में एक पूरी लाइन पर प्रिंट कर सक, पूरी, पूरी लाइन को प्रिंट कर सकते हैं। यह प्रिंटर किए जाने वाली लाइन की इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए बफर मेमोरी का उपयोग कर सकता है। फिर इन लाइनों को 500 से 3000 लाइन प्रति सेकंड मिनट की रेट से पेपर पर प्रिंट किया जाता है। यानी स्टूडेंट जो SERIAL PRINTER था और LINE PRINTER में अंतर यह है कि SERIAL PRINTER एक बार में केवल एक कैरेक्टर को प्रिंट करता है और LINE PRINTER एक बार में एक लाइन को प्रिंट करता है। आइए स्टूडेंट जाने LINE PRINTER का इमेज क्या है। तो आपके सामने स्टूडेंट ये है LINE PRINTER का इमेज। जो पहले LINE PRINTER इसी तरीके के होते थे जिसमें हम एक बार में एक लाइन को प्रिंट कर सकते थे। आइए स्टूडेंट अगला जाने प्रिंटर। अगला है आपका DEFINITION of DAISY WHEEL PRINTER। आइए डेफिनेशन इसका देखिए। Daisy wheel printing is a impact printing technology invented in 1930 by the Andrew Garber at the Diablo Data System. It is used, uh, inter, uh, interchangeable pre-, uh, pre-format types elements each which type, uh, typically 96 globes to generate high quality output and, uh, uh, com-, uh, comparable to the premium typewriter such as the IBM Electric, but two to three types of faster. I student इसका डेफिनेशन हिंदी में जाने कि ये हिंदी में क्या है। DAISY WHEEL PRINTER in Hindi, इन प्रिंटरों में प्रिंटिंग के लिए एक प्लास्टिक पहिए का प्रयोग किया जाता है। इस पहिए की आकृति गुलाब फूल, गुलाब बहार फूल के समान होती है, इसीलिए इस प्रिंटर के डेजी व्हील प्रिंटर कहते हैं। इसकी प्रत्येक पंखुड़ी एक अक्षर में उभरा होता है या इम्पैक्ट प्रिंटर के तरह होता है।
आइए स्टूडेंट इसका इमेज देखें कि DAISY WHEET PRINTER का इमेज क्या है। तो स्टूडेंट आपके सामने ये है DAISY WHEET PRINTER का इमेज, यानी यहाँ जो ये स्क्रीन दिखाई दे रहा है स्टूडेंट, ये स्क्रीन है DAISY WHEET PRINTER का। जो यहाँ पे जो प्रिंट करने का जो हेड होता है ये फाइबर ग्लास के बने होते हैं, जो पेपर पर टकराकर पेपर प्रिंट को, पेपर को प्रिंट करते थे। लेकिन ये एक बार में एक वर्ड के बाद, यानी ये पूरे पेज को प्रिंट करता था। इसकी प्रिंटिंग स्पीड डेजी सीरियल और LINE PRINTER से फास्ट थी, लेकिन इसकी प्रिंटिंग हेड एक फाइबर ग्लास का बना होता था जो प्रिंट करते करते घिस जाता था, इसीलिए इनका बहुत ही ज़्यादा उपयोग नहीं किया जाता था। आइए जाने अगला प्रिंटर क्या है स्टूडेंट। अगला प्रिंटर आपके सामने है स्टूडेंट DOT-MATRIX PRINTER। तो आइए इसका डेफिनेशन देखें। DOT-MATRIX printing sometime called impact matrix printing, it is the computer printing process in which ink the applied to surface using a relatively low resolution dot matrix for layout. आइए स्टूडेंट इसका हिंदी में डेफिनेशन देखें तो DOT-MATRIX PRINTER धीमी गति का इम्पैक्ट प्रिंटर है। DOT-MATRIX PRINTER एक बार में एक कैरेक्टर प्रिंट करता है। DOT-MATRIX PRINTER में एक हेड होता है जो बाएं से दाएं और दाएं से बाएं घूमता है। इसके प्रिंटिंग हेड में कुछ छोटे-छोटे हथौड़े होते हैं जो स्याही में लगे रिबन पर प्रहार करके करेक्टर को उभारते हैं। यानी इसका कहने का मतलब है कि DOT-MATRIX PRINTER एक स्टील हेड का बना होता है जिसके सेंटर में एक नीडल लगी होती है, जो नीडल रिबन पर टकराकर पेज को लगातार डॉट के समान प्रिंट करते हैं, इसीलिए इसका नाम है DOT-MATRIX PRINTER। आइए स्टूडेंट इसका इमेज देखें, DOT-MATRIX PRINTER का इमेज क्या है। तो स्टूडेंट आपके सामने है DOT-MATRIX PRINTER का इमेज। ये DOT-MATRIX PRINTER आज भी ज़्यादातर गवर्नमेंटेड ऑफिशियल्स में, ऑफिशियल में ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है, क्योंकि इम्पैक्ट प्रिंटर में जितने भी इन, आ, प्रिंटर होते हैं ये प्रिंटर बहुत ही सस्ते क्वालिटी के होते थे। इनकी प्रिंटिंग यानी रिबन से टकराकर जो, जो रिबन के माध्यम से प्रिंट करते थे, इनकी प्रिंटिंग क्वालिटी अच्छी नहीं होती थी, लेकिन बहुत ही सस्ती पड़ती थी। इसीलिए इम्पैक्ट प्रिंटर का ज़्यादा इस्तेमाल ऑफिशियल या गवर्नमेंट क्षेत्र में किया जाता था। तो स्टूडेंट आज हम लोग जाने इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होता है और इम्पैक्ट प्रिंटर कितने प्रकार के होते हैं। आशा है स्टूडेंट आपको समझ में आया होगा कि प्रिंटर क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं, यानी इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होता है और इनकी क्या-क्या कैटेगरीज होती है। हर वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखा कीजिए। और जो मित्र या दोस्त या फ्रेंड जो कंप्यूटर लाइन में कोर्स करना चाहता है या A D C A D C triple C B C C course करना चाहता है तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखा कीजिए। वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अगला वीडियो पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा, क्योंकि अगले वीडियो में फिर एक नई टॉपिक लेके आए हैं जो टॉपिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, जिसका नाम है कंप्यूटर नेटवर्क। यानी नेटवर्क नेटवर्क क्या होता है अगले टॉपिक में पढ़ेंगे। आज के लिए इतना काफ़ी है, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।